गुमला जिले के घाघरा थाना स्थित कोटामाटी गांव में एक कलयुगी मां सुलेखा देवी ने अपने दो मासूम बच्चों को दो अलग अलग कुएं में फेंक दी, जिससे दोनों बच्चों की मौत हो गई। पुलिस ने एक बच्चे के शव को बरामद कर ली है, जबकि दूसरे की तलाश जारी है। साथ ही आरोपी मां को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि सुलेखा देवी करमा पर्व मनाने के लिए अपनी नानी के घर सरांगो गांव गई थी, जहां से वह शुक्रवार को दोनों बच्चों को लेकर निकली और 10 किलोमीटर दूर कोटामाटी गांव पहुंची, जहां वह दो अलग-अलग कुएं में अपने दोनों बच्चों को फेंक दी। इधर इसकी भनक जैसे ही ग्रामीणों को मिली, ग्रामीण काफ़ी संख्या में घटनास्थल पर पहुंचे और इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस मौका वारदात पर पहुंची और एक कुएं से एक बच्चे के शव को बरामद कर ली है, जबकि दूसरे कुएं से शव की तलाश जारी है। वहीं आरोपी मां को तुरंत गिरफ्तार कर थाना लाया गया। सुलेखा देवी ने पुलिस को बताया कि उसका पति उसे बार बार पिटाई करता है और इधर एक सप्ताह पहले वह बिना कहे बेंगलुरु चला गया, इसलिए गुस्से में बच्चों को कुएं में फेंक दी।
Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।